माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हर माह में एक पूर्णिमा आती है, इस तरह से एक वर्ष में बारह पूर्णिमा तिथि आती है। लेकिन जो अश्विन मास की पूर्णिमा होती है उसका विशेष महत्व होता है। इस दिन का इंतजार लोग पूरे वर्ष भर करते हैं, क्योंकि इस अश्विन मास की पूर्णिमा तिथि को बहुत खास माना गया है। माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने का दिन माना गया है। चंद्रमा की पूरी सोलह कलाओं से परिपूर्ण इस दिन की रात्रि का विशेष महत्व माना गया है। इस पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है और इस बार ये पूर्णिमा 30 अक्टूबर को पड़ रही है। बहुत खास दिन है, बहुत महत्वपूर्ण दिन है, बहुत अच्छे शुभ संयोग बन रहे हैं। और ये खास क्यों है, क्या संयोग बन रहे हैं, क्या कार्य करने चाहिए कन्या राशि के लोगों को इस दिन सफलता प्राप्त करने के लिए, धन संबंधित परेशानियों को दूर करने के लिए, वो छोटी सी छोटी चीज़ हम आपको बताएंगे जो इस दिन को विशेष बनाती है, जो आपके लिए उपयुक्त है, जो आपके सभी कामों को कर सकती है। व्यापार चलाना है, नौकरी अच्छी पानी है, धन संबंधित परेशानी है उनको दूर करना है, तो हर परेशानी का उपाय इस एक दिन में हो सकता है। बहुत ही सुंदर दिन है। कहते हैं इस दिन चंद्रमा अमृत वर्षा करता है। कैसे करता है और उसका कैसे लाभ आप उठा सकते हैं, तो कन्या राशि के लोगों के लिए इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, 30 अक्टूबर को ये शरद पूर्णिमा तिथि है। कहते हैं इसी दिन से जो शरद ऋतु होती है उसका आगमन होता है और इस दिन की जो चंद्रमा की रोशनी है वो रात्रि में चारों तरफ उजियारा करती है। ऐसी रोशनी इस दिन होती है क्योंकि ये अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है। और इस दिन कहते हैं चंद्रमा की रोशनी से अमृत वर्षा होती है। पूर्णिमा की रात्रि में जिस भी चीज पर चंद्रमा की किरणें पड़ती हैं उसमें अमृतत्व का संचार होता है। इसीलिए इस दिन की रात्रि विशेष है। इस दिन रात्रि में खीर बनाकर चंद्रमा की रोशनी में रखी जाती है। पूरी रात वो खीर चंद्रमा की रोशनी में रखी जाती है और सुबह उठकर उस खीर को प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लिया जाता है। इस खीर को खाने से कई तरह के रोग समाप्त होते हैं। तो ये चंद्रमा का प्रभाव होता है। इसके साथ ही इस दिन शाम के वक्त माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं, अपने भक्तों को आशीर्वाद देती हैं, अपने भक्तों की इच्छाएं पूरी करती हैं। इस पूर्णिमा तिथि को अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है। अश्विन पूर्णिमा, कोजोगार पूर्णिमा, कौमुदी उत्सव, कुमार उत्सव, कमला पूर्णिमा, रास पूर्णिमा, इन सभी नामों से जाना जाता है। तो आपको माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद पाना है। ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा, क्या कार्य आपको करने हैं, क्या खास योग इस दिन बन रहे हैं। तो एक तो इस दिन रेवती नक्षत्र रहेगा।
पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, पूरा दिन अमृत सिद्धि योग बनेगा और रवि योग बनेगा। तीन बहुत सुंदर योग हैं। चंद्रमा तुला राशि में बैठे हैं, जो कि शुक्र की राशि है और शुक्र जो है वो माँ लक्ष्मी के उपासक हैं। इतना अच्छा शुभ संयोग बना है। तुला राशि में चंद्रमा बैठे हैं। कन्या राशि के लिए तो ये चंद्रमा की स्थिति धन भाव में है, वाणी के भाव में है। यहाँ बैठकर, धन के भाव में बैठकर चंद्रमा जब सोलह कलाओं से परिपूर्ण होंगे, क्योंकि ये मन के कारक हैं, तो आपके लिए तो बहुत सुंदर ये रिजल्ट देने वाले साबित होंगे। और माँ लक्ष्मी की पूजा करना इस दिन आपके लिए साक्षात धन की देवी को प्रसन्न करके धन की वर्षा कराने का है। ऐसा ये समय आपके लिए है। तो इस दिन आपको क्या कार्य करने चाहिए, क्या रिजल्ट आपको उनका मिल सकता है? पहले तो दूसरे भाव में आपके लिए धन आने के प्रबल संकेत हैं। चंद्रमा का दूसरे भाव में बैठना आपकी वाणी में मिठास घोलेगा। आप अपनी वाणी से लोगों को प्रभावित कर पाएंगे, अपनी वाणी से कामों को निकाल पाएंगे। घर परिवार का वातावरण बेहद शुभ रहेगा, घर परिवार में खुशियां बरसेंगी। इसके साथ ही धर्म कर्म में ज़्यादा रुचि होगी, धार्मिक प्रवृत्ति के आप होंगे। कन्या राशि के लोगों के लिए, कन्या राशि बुध की राशि है और आपके लिए इस समय जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत ही उपयुक्त ये समय है। और अगर आप अपने करियर की शुरुआत करने जा रहे हैं तब तो ये दिन आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। इस दिन आप हमारे बते हुए बताए हुए कार्यों को ज़रूर करें। जहां आप प्रयास करते हैं, आपकी मेहनत और माँ का आशीर्वाद, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद, ये सभी आपके हर कार्य को सफल बनाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं कन्या राशि के लिए सबसे पहले हम उपाय के बारे में। तो कन्या राशि वाले लोगों को इस दिन क्या करना है? इस पवित्र पर्व पर एक तो आपको अपनी राशि के अनुसार तीन से दस वर्ष तक की जो कन्याएं होती हैं उनको खीर का प्रसाद देना है। याद रहे, तीन से दस वर्ष दस वर्ष तक की कन्याएं होनी चाहिए। खीर बनाएं और वो उनको खिलाएं। इसके अलावा शरद पूर्णिमा की रात्रि लक्ष्मी जी के छोटे नारियल की पूजा करके उसे पूजा स्थान पर स्थापित करें, या आप एक कार्य कर सकते हैं, अष्ट लक्ष्मी पर आठ कमल पुष्प चढ़ाकर महालक्ष्मी अष्टकम का पाठ करने से भी माता लक्ष्मी आपके जीवन में प्रवेश करेंगी। माता लक्ष्मी का प्रवेश आपके जीवन में होगा। बहुत अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ देखने को मिलेंगे इन कार्यों के, क्योंकि ये माँ लक्ष्मी के माँ लक्ष्मी का प्रिय दिन है। माँ लक्ष्मी इस दिन भ्रमण पर निकलती हैं और जब आप ये अष्टलक्ष्मी अष्टक का पाठ करेंगे तो निश्चित रूप से इस महालक्ष्मी अष्टकम का पाठ करना आपके लिए, निर्धन लोग जो हैं, निर्धनों के जीवन में भी माँ लक्ष्मी प्रवेश कर सकती हैं इस एक कार्य से।
इसके अलावा माँ लक्ष्मी की पूजा तो देखिए इस दिन शुभ फलदायी है ही, आपको ये पाठ करना है। इसके अलावा क्या करना है, ये कार्य जरूर करें। शाम के वक्त खीर बनाएं, पूरी रात्रि उसको चंद्रमा की किरणों के नीचे रखें, एक जाल ढक के आप रख दें, पूरी रात्रि उसको बाहर रहने दें और सुबह उठकर उस खीर को अपने घर के सभी सदस्यों को खिलाएं। इससे ऐसे ऐसे रोग, चर्म रोग खास तौर से ऐसे रोग समाप्त हो जाते हैं जो आपको परेशान किए होते हैं। लेकिन ये एक ऐसा दिन है कि आप इसका हर तरह से लाभ उठा सकते हैं। अगर चंद्रमा दोष है आपको, चंद्र का कोई भी दोष है, मानसिक स्थिति अच्छी नहीं है, तब तो आपको खीर ज़रूर खानी चाहिए। और देखिए चंद्रमा की किरणों में आप ज़रूर बैठें रात्रि के समय, आधे घंटे बैठें, पंद्रह मिनट बैठें, कम से कम आधा घंटा तो ज़रूर बैठें वक्त निकाल कर। इसकी जो किरणें आपके ऊपर आएंगी उसका बहुत प्रभाव आपके ऊपर होगा, आपके त्वचा के ऊपर होगा, स्किन के ऊपर होगा, आपकी पूरी बॉडी के अंदर होगा, दिमाग के अंदर होगा। तो इसका आप किरणों को अपने ऊपर ज़रूर पड़ने दें। इसका अगर आप साइंटिफिक इफेक्ट भी देखेंगे तो भी बहुत अच्छा इफेक्ट होता है चंद्रमा के इस दिन की किरणों का। तो इन कार्यों को ज़रूर करें। और शाम के वक्त अपने घर का जो मुख्य द्वार है उस पर एक घी का दीपक जरूर जलाएं। ऐसा कहा जाता है कि घर के द्वार पर अगर दीपक जलता है तो उसमें माँ लक्ष्मी प्रवेश करती हैं, क्योंकि जो दीप है वो माँ लक्ष्मी का ही स्वरूप है। दीप माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, इसीलिए दीपक आप जरूर जलाएं। तीस अक्टूबर की शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से ये पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी और इकतीस अक्टूबर की शाम आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगी। इसीलिए तीस अक्टूबर को ही ये पर्व मनाया जाएगा। तो इस दिन का पूरा लाभ उठाएं। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।